महा सिवरात्री का ब्रत करने की विधान है दो चीजे हैं कि एक तो निर्जला है और एक फलहार है और इसमें सबसे पहले हमको जो है ब्रह्म मुहुर्त में उठ करके अश्नान करना चाहिए अश्नान करके संध्यादी कर्म करके फिर हमको भगवान शिव के मंदिर में जा करके आशन विशा करके आशन की सुध्धी करके एक घी का दीपक प्रज्वलित करना चाहिए घी का दीपक प्रज्वलित करने के बाद जो है गडपती का स्मरण वयंध्यान करना चाहिए उसके के बाद संकल्ब करना चाहिए कि हम निर्जला रहेंगे या फलहार रहेंगे इस तरह का जिस व्यक्ति को कोई निर्जला रहना चाहिए तो निर्जला का संकल्ब करें कोई फलहार का रहना चाहता है तो फलहार का शंकल्प करके औहां खलहार करके जो है शिवरात्री गव्रतर सब्सक्राइब एक देखेए इसमें नियम यह है कि आपको ब्रह्मच्यर का पालन करना चाहिए दूसरी बात यह है कि निरामिष्फ भोजन नहीं करना चाहिए उस झूत नहीं बोलना चाहिए किसी से बाद विवाद नहीं करना चाहिए किसी को अप्षब्द नहीं कहना चाहिए किसी की निंदा नहीं करनी चाहिए दिन भर जो है कि सिव रातरी यह रात्री कालिन व्रत्थ है तो चौबिश घंटा जो औम-navajansener का ओम नमस्षिवाय का जो है प्रातहकाल जो है अजपा जब का शंकर्प लेकर कि ओम नमस्षिवाय का जब करते हुए ब्रत का पालन करना जाएंगे जैवेश्व